डेली नियूज के ट्रेवल सिरीज में आपका स्वागत है गर्मी के मौसन की शुरुवात होते ही लोग छुट्टियों की प्लानी करना सुरू कर देते हैं इसका सबसे बड़ा कारण है तब ती गर्मी से रहत पाना लेकिन हर कोई सिमला, मनाली या कस्मीर जैसे जगह पर छुट्टी बनाने का प्लान करते हैं जिसके करन लोगों की भीर वहाँ भी एकत्रित हो जाती है ऐसे में अगर आप अपने पार्टनर के साथ या फिर परिवार के साथ क्वालिटी टाइम बिताना चाहते हैं तो हम आपको ऐसी जगह के बारे में बताएंगे जहां आपको मनाली से भी ज़्यादा ठंड़क का एसास होगा हेमकुण साहेब उत्तराखंड के चमोली जिले में सिखों का मुख्य तिर्थ अस्थन मौजूद है जिसे हेमकुण साहेब भी कहते हैं या एकलवता ग्लेसियर जील से घिरा हुआ है लोगों को यहां तक पहुशने के लिए 13 किलोमीटर पैदल चलना या फिर खचर द्वारत जा सकती हैं यह पूरा इलागा ठंड के मौसम में वर्व से ठख जाता है इसलिए गर्वी में यहां आना आसान है और सुकून के साथ साथ ठंड़ भी मिलती है हेमिस एडवेंचर के साथ साथ खूपसूरती को लेकर युवाओं के बीच लद्दाख काफी लोग पढ़िये हैं लेकिन कुछ अंजानी जवहों में से एक चम्मू और कस्मीर का छोटा सा कस्पा हेमिस प्राकृतिक सुंदर्था से भड़ा हुआ है यहां का तापमान बह दाहत महसूस करेंगे करगिल जम्मू कस्मीर में मौजूद करगिल सबसे ठंडक इलाकों में से एक है और अपनी करकराती ठंड के लिए यह इलाका बहत फेमस है सिंदु नदी के साथ ही बसे इस छित्र का तापमान सर्दी के मौसम में माइनस अर्टालिस डिग्री तक पहुँच जाता है इसलिए यहां कर्मी में भी काफी ठंड का एहसास होता है लेक पुराने राज्य लद्दा की राजधानी लेक परटकों का सबसे पसंदीदा परटन अस्थलों में से एक है लोग दूर दूर से यहां की संस्कृति और पडंप्रा के साथ यहां के कई आकरसक परटक अस्थलों का आनन्द लेने आते हैं यहां पूरे साल तापमान लवों साथ डिगरी से ज़्यादा नहीं होता है जबकि ठंड में यहां का तापमान खड़ जाता है धन्यवाद है यहां को है झाल झाल